दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद आप खैरियत से होंगे। तो दोस्तों ये एक kikar का ट्री है, पाकिस्तान में इसको kikar बोलते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान में पाया जाता है और आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि एक ट्री के ऊपर एक और किस्म का ट्री जो है वो Gro Kiya Hua Hai. ये आप देख सकते हैं, ये फाइकस का प्लांट है जो कि इस kikar के ट्री पर जो है इसके मेन trunk के अंदर इसकी रूट्स जो हैं वो Gro की हुई हैं। ये आप देख सकते हैं। इसके banyan plant बोलते हैं, banyan trees भी बोलते हैं इसे। इसका एक बड़ा ट्री ये इस तरफ Gro Kiya Hua Hai, ये आप देख सकते हैं। ये बहुत ही रेयर है कि एक प्लांट के अंदर एक, एक प्लांट के trunk के अंदर जो है एक और प्लांट Gro Kiya Hua Hai. दोस्तों किसी भी प्लांट को Gro करने के लिए उसकी रूट्स को सॉइल की ज़रूरत होती है और उसके अंदर फर्टिलाइज़र वगैरह की ज़रूरत होती है, लीव कंपोज वगैरह की। लेकिन ये देख सकते हैं कुदरत किस तरीके से जो है अपने काम करती है। इसके अंदर कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं है, कुछ भी इसके अंदर जो है वो सॉइल नहीं है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर इस प्लांट की रूट्स जो हैं वो Gro कर चुकी हैं इसके अंदर, और ये काफ़ी मजबूती के साथ इसने जो है वो इसकी रूट्स ने यहाँ पर जो है अपना घर बनाया हुआ है। यहाँ पर काफ़ी मजबूती से जकड़ा हुआ है और जब देख सकते हैं कुदरत इसको यहाँ पर भी इसका खाना पहुँचा रही है। तो ये बहुत ही रेयर है। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई कि एक प्लांट के ऊपर एक और प्लांट है। ओके दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अपना अपने वालिदैन का खूब ख्याल रखें। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।